Haridwar में जैसे कि आज आप यहाँ का मौसम देख ही रहे हैं, अभी यहाँ पर धूप कितनी ज़्यादा खिली हुई है और घाट पर आप श्रद्धालुओं की संख्या भी देख सकते हैं। आज घाट पर श्रद्धालु कितने ज़्यादा भीड़ है आज घाट पर। हाथी पुल के ऊपर से हम ये आपको लाइव वीडियो आज की दिखला रहे हैं यहाँ की। और देखिए आज गंगा जी का और जल प्रवाह भी देखिए काफ़ी तेज़ है। सामने धनुष पुल के आप यहाँ से दर्शन कर सकते हैं और यहाँ से आपको शिवजी जी की बहुत ही बड़ी एक प्रतिमा बनी हुई है, उसके भी दर्शन आपको यहीं से हो जाएंगे। और देखिए यहाँ से आज गंगा जी का जल में काफ़ी मटमैला तो आज बहुत कम नज़र आ रहा है, क्योंकि बारिश के कारण पहले पहले काफ़ी मटमैला था, लेकिन आज बहुत ही गंगा जी का जल देखने में साफ़ और शुद्ध लग रहा है। श्रद्धालुओं की काफ़ी भीड़ है। और जिस ये जो आप मेन एंट्रेंस देख रहे हैं, ये ऋषिकेश बाईपास से आप इस तरफ आ सकते हैं हर की पौड़ी। अगर आप ऋषिकेश बाईपास से यहीं से ऋषिकेश के लिए आपको ऑटो भी मिल जाएगा और यहीं से उतरकर आप हर की पौड़ी तक भी आ सकते हैं। और पुल के ऊपर छोटी छोटी दुकानें आपको इस तरीके की लगी हुई भी मिल जाएंगी। और अगर आपने अभी बद्रीनाथ केदारनाथ धाम की यात्रा के लिए चार धाम की यात्रा आप पूर्ण रूप से जा सकते हैं। कहीं भी लैंड स्लाइडिंग की कोई भी घटना अभी नहीं हुई है, बड़े आराम से आप लोग जा सकते हैं। और देखिए पुल के ऊपर से क्या शानदार नज़ारा आ रहा है आज हरिद्वार में। श्रद्धालुओं की भीड़ आज बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रही है और इस तरह की दुकानें, बहुत ही ज़्यादा दुकानें आपको पुल के ऊपर ही मिलनी शुरू हो जाएंगी। श्रद्धालु आ रहे हैं और कई श्रद्धालु दर्शन करने के बाद अपने वापस जा रहे हैं घरों की तरफ। हरिद्वार तो भाई यहाँ पर आकर बहुत ही मज़े हैं। यहाँ पर श्रद्धालु पूरे परिवार के साथ आते हैं और स्नान भी कर कर यहीं से जाते हैं। और देखिए गंगा जी का कितना विकराल रूप आज हरिद्वार में देखने को मिल रहा है। दिन के समय में आज काफ़ी धूप रही है और शाम के समय में श्रद्धालुओं की काफ़ी संख्या रही है। दिन के समय धूप के कारण लोग कम आते हैं। और गंगा जी की आरती समाप्त होने के बाद ये आप दृश्य देख रहे हैं जो अभी रात का दृश्य है। और गंगा जी की आरती समाप्त हो चुकी है और श्रद्धालुओं ने स्नान करने द्वारा फिर से शुरू कर दिए हैं गंगा जी में। और ये मेन जो है पवित्र हर की पौड़ी यही है, सामने जो है महिला घाट है और यही है मेन हर की पौड़ी। यहाँ पर आकर श्रद्धालु बहुत ही ज़्यादा स्नान करते हैं। ये घाट जो है थोड़ा सा तिरछा है, थोड़ा सा तंग है और जो दूसरे घाट हैं वह बहुत ही बड़े बड़े घाट बने हुए हैं दूसरी तरफ, हमारी बाईं तरफ जो बने हुए हैं। और रात के समय का ये आपको यहाँ का दृश्य देखने को मिल रहा है। श्रद्धालुओं की काफ़ी भीड़ आज घाट पर जमा हुई हुई है।
और देखिए लोगों का स्नान करते हुए यहाँ पर कितने ज़्यादा श्रद्धालु आज स्नान कर रहे हैं गंगा जी में। इस घाट पर कभी-कभी पानी का बहाव तेज़ भी हो जाता है, कभी-कभी कम भी हो जाता है। ये घाट एक लिमिटेड घाट है, यहाँ पर यहाँ पर पानी का बहाव को कंट्रोल कर सकते हैं। पीछे से बैराज से पानी का बहाव ज़्यादा और कम छोड़ा जाता है। और देखिए कैसे छोटे-छोटे बच्चे अभी ये भी आए हुए हैं, गंगा जी में स्नान करेंगे। लोग यहाँ पर आकर शॉपिंग वगैरह भी बहुत करते हैं। आप यहाँ की मार्केट में जाइए, मार्केट में आपको बहुत ही चहल पहल मिलेगी शाम के समय में। रात के समय में दस ग्यारह बजे तक तो यहाँ पर मार्केट पूरी फुल भरी रहती है, क्योंकि श्रद्धालु जो आते हैं, मार्केट थोड़ी सी तंग है और श्रद्धालु जो आते हैं यहाँ से बहुत सारी शॉपिंग कर कर साथ में लेकर जाते हैं निशानी के तौर पर। और जैसे कि अभी आप देख रहे हैं पानी का जल प्रवाह काफ़ी कम है और श्रद्धालु जो आपको देख रहे हैं सामने देखिए घुटनों घुटनों तक सिर्फ पानी है इनके, कोई ज़्यादा जल प्रवाह नहीं है यहाँ से। और अभी हम पुल के ऊपर हैं, पुल के ऊपर से आपको यहाँ की लाइव वीडियो आज दिखा रहे हैं यहाँ पर। और श्रद्धालुओं की भीड़ यहाँ से जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा लग रही है आज। यही वो पवित्र स्थान है सामने की तरफ जो आपको दर्शन हो रहे हैं, यहीं पर गंगा जी की आरती हर रोज़ होती है सुबह और शाम। हरिद्वार में मेन जो आते हैं गंगा जी की आरती देखने को ही आते हैं, जो कि सुबह और शाम दो समय में होती है। यहाँ पर आरती देखने लायक होती है, होती थोड़े से समय की है, लेकिन गंगा जी की आरती देखने लायक होती है। अब यहाँ की मार्केट का देखिए भी आज कितनी ज़्यादा भीड़ है अभी मार्केट में। ये मेन मार्केट है हरिद्वार की और श्रद्धालुओं की भीड़ देखिए। यही वो स्थान है जहाँ से आगे आप जाकर गंगा जी के आरती में आप सम्मिलित हो सकते हैं। और निःशुल्क जूता घर भी यहीं पर साथ में बने हुए होते हैं। आप वहां पर अपने जूते जमा करवाकर गंगा जी की आरती में नीचे जा सकते हैं। जूते हमेशा अपने जमा करवाकर ही जाएं, क्योंकि यहाँ पर लोग जो हैं काफ़ी कई ऐसा हो जाता है कि आपके जूते किसी दूसरे जूते से साथ रल जाते हैं और लोग समझ नहीं आती भी हमारे जूते कहाँ चले गए, इसलिए आप जूता स्टॉल पर अपने जूते जमा करवा दें। और देखिए आज कितनी ज़्यादा हद से ज़्यादा भीड़ है आज यहाँ पर।
आज तो पैर धरने की जगह नहीं है, इतनी ज़्यादा भीड़ हो चुकी है यहाँ मार्केट में। गंगा जी की आरती जब समाप्त होती है तो उसके बाद में सभी लोग जो श्रद्धालु होते हैं वो मार्केट में निकलना शुरू कर देते हैं, जिसके कारण यहाँ पर इतनी सारी भीड़ इकट्ठी एक साथ में आ जाती है और वही भीड़ यहाँ से देखने में आपको बहुत ही ज़्यादा लगती है। दिन के समय में भी यहाँ पर थोड़ी सी कम होती है, लेकिन रात के समय में यहाँ की मार्केट देखने लायक है, इसलिए यहाँ पर भीड़ भी बहुत ही ज़्यादा इकट्ठी हो जाती है। हरिद्वार में रहना है तो आपको सस्ती सस्ती धर्मशालाएँ मिल जाएंगी। अगर इस मार्केट में आप नज़दीक रहना चाहते हैं, ये देखिए यहाँ पर निःशुल्क जूता स्टॉल है। आप यहाँ पर भी अपने जूते जमा कराकर दाईं तरफ नीचे उतरकर आप गंगा जी की आरती ले सकते हैं, उसके दर्शन भी कर सकते हैं। यहाँ से जो नज़दीक हैं जो होटल्स हैं उनके रेट बहुत तेज़ होते हैं। अगर आप स्टेशन की तरफ में जाकर होटल्स लेंगे तो थोड़े से आपको सस्ते मिल जाएंगे। मेरी सलाह है कि आप स्टेशन के आसपास ही लें, क्योंकि वहाँ से बहुत ही ज़्यादा सस्ते आपको होटल्स मिल जाएंगे। और यहाँ तक आने के लिए ऑटो वाला बीस रुपये आपसे लेगा एक पर पर्सन का चार्ज, जो कि बहुत ज़्यादा कम है। लेकिन यहाँ पर होटल आपको दो हज़ार पच्चीस सौ से कम नहीं मिलेगा और स्टेशन के पास आपको होटल पाँच सौ से आठ सौ रुपये में मिल जाएगा। और जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं, इतना कुछ यहाँ पर लाइट वगैरह भी सब कुछ चल चल रहे हैं। और रात के समय का ये दृश्य है, नौ बज चुके हैं तकरीबन। देखिए फिर भी श्रद्धालुओं का यहाँ पर पूरा इकट्ठ है।